Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे के हिंदी एक्सप्लेनेशन का पार्ट 4 है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैन मिन को बाहर लाता है, तुम्हें हॉस्पिटल जाना होगा। असिस्टेंट बोलता है मैंने पुलिस से बात कर ली है, वो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। रास्ते में असिस्टेंट देखता है कार का ब्रेक फेल हो चुका है, तभी इन दोनों का एक्सीडेंट हो जाता है। काई दूर से ये सब देख रहा था और समझ जाता है ये सब रोंग नहीं करवाया होगा। काई मिन को उठा के हॉस्पिटल में लेकर आता है। चैन रोंग के साथ होता है, तभी उसे कॉल आता है और उसे एक्सीडेंट के बारे में पता चल जाता है। चैन बहुत गुस्से में था, ऐसा कौन कर सकता है। रोंग तो मासूम बनने लग जाती है, क्या हुआ? चैन सब बता देता है। रोंग बोलती है हो सकता है मिन काई के साथ हो। तभी चैन को हॉस्पिटल से कॉल आता है, इस बार मिन को ब्लड की जरूरत थी। डॉक्टर बोलती है फैमिली में अगर किसी का ब्लड ग्रुप एक ही हो तो बुला लीजिए। चैन रोंग को कॉल करता है, मिन को तुम्हारी जरूरत है। रोंग बोलती है अभी तो मैं कमजोर हूँ ना। चैन बोलता है इतने से ब्लड से कुछ हो थोड़ी जाएगा तुम्हें। रोंग को तो गुस्सा आ जाता है, चाहे कुछ भी कर लो पर ये मिन तो मरने का नाम ही नहीं लेती। रोंग ब्लड देकर वापस आती है। चैन बोलता है ठीक तो हो ना तुम, पर रोंग तो चैन के चिपकने का मौका देख रही होती है। रोंग बोलती है क्या तुम मुझे रूम में ले जाओगे? चैन बोलता है नहीं, नर्स के साथ चली जाओ। तभी काई भी आ जाता है। चैन पूछता है कैसी है मिन? काई बताता है वो मर गई। चैन बोलता है ऐसा कैसे हो सकता है, और अंदर आता है और मिन को देखकर रोने लग जाता है। काई बोलता है मैंने बहुत ट्राई किया पर मैं उसे नहीं बचा पाया। चैन काई को बोलता है ये सब तुमने जानकर किया है ना? काई बोलता है मिन की आज जैसी हालत थी ना उसके जिम्मेदार सिर्फ तुम हो, अब यहाँ से चले जाओ। तभी रोंग आके बोलती है मुझे पता चला मिन अब नहीं रही, पर तुम्हारे पास तो मैं हूँ ना। चैन तो उसे धक्का मार देता है। नेक्स्ट सीन में काई मिन का इलाज कर रहा होता है। एक्चुअली में वो मरी नहीं थी। चैन काई के पास आता है, मुझे मिन की बॉडी चाहिए। काई बोलता है मैंने फ्यूनरल कर दिया है। ये सुनकर चैन तो रोने लग जाता है। काई मिन के साथ होता है और उसे फ्रूट खाने को बोल रहा होता है। मिन बोलती है मुझे चेरी ब्लूजम देखने जाना है। काई बोलता है तुम्हें जहाँ जाना है मैं वहाँ लेकर चला जाऊंगा, और सोचता है मैं चैन से तुम्हें दूर ले जाना चाहता हूँ। सर्वेंट चैन को डिनर के लिए बुला रही होती है पर चैन तो कोई जवाब नहीं देता। रोंग बोलती है मैं बात करती हूँ, आप जाओ। रोंग फिर से अपनी एक्टिंग करने लग जाती है। मिन चली गई है, ऐसे अपसेट रहने से क्या होगा, वो वापस थोड़ी आ जाएगी। चैन बोलता है चली जाओ यहाँ से। रोंग बोलती है तुम अपसेट हो मुझे पता है, पर मैं भी तो बीमार हूँ ना, मेरा ऑपरेशन भी नहीं हुआ अभी तक। डॉक्टर ने बोला था मैं ज्यादा टाइम तक बच नहीं पाऊंगी। चैन बोलता है माफ कर देना, मैं तो भूल ही गया था। रोंग बोलती है कोई बात नहीं, पर मेरी आखिरी इच्छा है कि तुम मुझसे शादी कर लो, मैं तुम्हारी वाइफ बनकर मरना चाहती हूँ। मैंने तुम्हारी जान बचाई थी, अब तुम्हारी बारी है। एक्चुअली में तो चैन की जान मिन ने बचाई होती है, पर हॉस्पिटल में जब आंखें खुलती है तो चैन को उसके सामने रोंग मिलती है। चैन को एक्सीडेंट से पहले का कुछ भी याद नहीं था।
इस बात का फायदा उठा के रोंग बोलती है, मैंने ही तुम्हें बचाया था। ये बात याद करने के बाद चैन अपने असिस्टेंट को शादी की तैयारियां करने को बोल देता है। ये सुनकर रोंग तो उसे हक कर लेती है, तुमने मेरी विश पूरी कर दी। रोंग का प्लान था शादी के बाद ठीक हो जाऊंगी और ऐसे कभी चैन को पता भी नहीं चलेगा कि वो कभी बीमार भी थी या नहीं। इधर मिन काई को बोल रही होती है, ऐसा लग रहा है मैं यहाँ पहले भी आ चुकी हूँ। एक्चुअली मैं मिन सब कुछ भूल चुकी थी। काई बोलता हाँ क्योंकि तुम हर दिन इस जगह की वीडियो देखा करती थी ना। रोंग वेडिंग ड्रेस ट्राई कर रही होती है, वो उसे नहीं आती। रोंग बोलती है ऐसी दूसरी ड्रेस लाओ। वो एम्प्लॉय बोलती है ऐसा नहीं हो सकता। रोंग बोलती है मैं होने वाली मिसेस चैन हूँ, मेरे पास पैसों की कमी नहीं है। लेकिन एम्प्लॉय साफ मना कर देती है, हम आपको दूसरी ड्रेस नहीं दे सकते क्योंकि ये एक ही है। रोंग चैन के पास आती है और ऐसे जता रही होती है जैसे उसे दिखाई नहीं देता। चैन बोलता है तुम प्यारी लग रही हो। तभी चैन को मिन दिखाई देती है। चैन बाहर आ जाता है। तभी असिस्टेंट का कॉल आता है, आपकी शादी की न्यूज़ हर जगह फैला दी है, क्या ग्रैंडमा को भी इस बारे में बताना है? चैन कुछ नहीं बोलता। रोंग जानकर गिरने वाली थी, चैन उसे पकड़ लेता है। रोंग पूछती है क्या हुआ? चैन बोलता है मैंने मिन को देखा। रोंग बोलती है ऐसा कैसे हो सकता है, वो तो मर गई है ना। और मन में सोच रही होती है अगर तुम भूत भी बन गई हो ना फिर भी मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, हमारी शादी के बीच में अब कोई नहीं आ सकता। अगले दिन रोंग और चैन की शादी होती है। तभी एक वीडियो चल जाता है जिसमें रोंग डॉक्टर को पैसे दे रही थी झूठ बोलने के लिए कि उसकी आंखों का कॉर्निया और प्लस किडनी भी खराब हो गई है, ताकि चैन शादी से मना ना कर पाए। रोंग अभी भी एक्टिंग कर रही होती है, क्या हुआ है? चैन बोलता है तुम देख नहीं सकती हो क्या? इसका मतलब मिन जो कह रही थी वो सच था। तभी काई भी यहाँ आ जाता है, कैसा लगा शादी का तोहफा? रोंग बोलती है ये सब इसका प्लान है, ये मुझे फंसा रहा है। चैन तो अभी भी रोंग की साइड ले रहा था। काई बोलता है क्या बात है, इस रोंग की वजह से तुम्हारी वाइफ मरी है, मैं चाहता हूँ तुम लाइफ टाइम रिग्रेट में रहो। रोंग अभी भी बोल रही होती है ये सब काई ने जान कर किया है, ये वीडियो भी झूठा है। चैन अब समझ गया था तुमने मुझे बेवकूफ बनाया, मुझे अब तुम्हारी शक्ल नहीं देखनी। रोंग अभी भी चैन को शादी करने के लिए बोल रही होती है, पर चैन शादी को कैंसिल कर देता है। असिस्टेंट आकर चैन को बोलता है रोंग को कुछ नहीं हुआ था। चैन बोलता है अगर उसने मेरी जान ना बचाई होती ना तो मैं उसे अच्छे से बता देता। चैन हॉस्पिटल रिकॉर्ड भी चेक करता है क्योंकि उसे लग रहा था मिन जिंदा है। चैन अगले दिन पार्क में जाता है जहां वो मिन को देख लेता है। वो उसके पास आके बोलता है मुझे पहचाना क्या, मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ। मिन तो पुलिस को बुला लेती है, ये देखो पता नहीं ये कौन है, मेरे पीछे पड़ गया। ये दोनों पुलिस स्टेशन आते हैं। चैन बोलता है मैं इसका हस्बैंड हूँ। मिन बोलती है मैं तुम्हें नहीं जानती। पुलिस ऑफिसर आईडी कार्ड मांगता है पर मिन बोलती है मुझे याद नहीं है, एक्चुअली में मेरी याददाश्त चली गई है। चैन बोलता है इसीलिए मैं तुम्हें याद नहीं हूँ। मिन बोलती है पर मेरा ऑलरेडी हस्बैंड है, मैं जब ठीक हुई थी तो मेरा हस्बैंड मेरे साथ था।
पुलिस ऑफिसर पूछता है, उसका नाम याद है क्या तुम्हें? मिन बताती हाँ काई, वो डॉक्टर है। चैन समझ जाता है काई ने उसकी वाइफ को अपना ही बना लिया है। तभी काई वहाँ आ जाता है, तुम ठीक तो हो ना जान? मिन बोलती है, हाँ पता नहीं कोई पागल मुझे अपनी वाइफ समझ बैठा। चैन बोलता है, तुमने मुझसे झूठ बोला ना? वो उसे हिट करने वाला था, पर मिन बोलती है, मेरे हस्बैंड से दूर रहना। बाहर आकर चैन मिन को जाने नहीं दे रहा था, तुम मेरी वाइफ हो। मिन बोलती है, कोई गलत फहमी हुई है। चैन फिर से काई को हिट करने वाला था। मिन बोलती है, आपका बहुत हुआ, मेरे हस्बैंड से दूर रहना वरना छोड़ूंगी नहीं। चैन तो रोने ही लग जाता है। असिस्टेंट बोलता है, बॉस हमें यहाँ से चलना चाहिए। काई मिन को लेकर जा रहा था और उसे बोलता है, क्यों ना हम घूमने के लिए मालदीव्स चले, तुम्हें वहाँ जाना था ना? मिन बोलती है, पर इतनी जल्दी? काई बोलता है, हाँ वहाँ हमें मजा भी आएगा। मिन मान जाती है। काई सोचता है, मैं चाहता हूँ कभी भी तुम चैन को याद ना करो। चैन काई के घर में आता है जहाँ उसे मिन नहीं मिलती, इसलिए बोलता है, मेरी वुमन को तुम मुझसे दूर नहीं कर सकते हो। मिन काई के साथ एयरपोर्ट पर थी। काई जैसे ही जाता है चैन वहाँ आ जाता है। तुम कहाँ जा रही हो? मिन बोलती है, तुम कौन हो? वो गिरने वाली थी पर चैन उसे बचा लेता है। मिन को याद आता है कि ऐसे चैन उसे टॉर्चर किया करता था। मिन बोलती है, तुम डेविल हो, दूर रहो मुझसे। तभी काई भी वहाँ आ जाता है, तुम मेरी मिन के पास क्या कर रहे हो? चैन बोलता है, तुम्हारी कब से हो गई ये? और उसे पंच मारता है। मिन बोलती है, जाओ वरना पुलिस को बुला लूंगी मैं। चैन बोलता है, भूलना मत, तुम्हारा हस्बैंड मैं ही हूँ। इधर रोंग अपने बंदे के पास होती है। उसका बंदा बोलता है, जाने मन, चैन तो तुम्हें भाव ही नहीं दे रहा, अब तुम क्या करोगी? रोंग बोलती है, वो ज्यादा टाइम तक मुझसे दूर नहीं रह पाएगा, मैंने उसकी जान बचाई थी, उसे मेरे पास वापस आना ही होगा। तभी उसे कॉल आता है, मिन अभी भी जिंदा है। ये दोनों उसे देखने आते हैं। वो बंदा पैसे मांग रहा होता है। रोंग अपना नेकलेस देती है और उसे मिन को मारने का ऑर्डर भी दे देती है। यहाँ काई मिन को होटल में लेके आता है। मिन बोलती है, हम घर क्यों नहीं गए? उसे पता चल जाता है काई उसे कुछ छुपा रहा है, इसलिए पूछती है, तुम चैन को कैसे जानते हो? काई बोलता है, तुम मुझसे दूर रहना, उसने तुम्हारे साथ बहुत कुछ गलत किया है। मिन बोलती है, इसका मतलब वो मेरा हस्बैंड है, और वहाँ से जाने लगती है। काई उसे रोकता है, ऐसा मत करो, पर मिन नहीं सुनती। तुमने मुझे झूठ बोला, ऐसा क्यों किया तुमने? वो जैसे ही नीचे आती है, रोंग का बंदा उसे ठोक देता है और इवन वीडियो भी ले लेता है। इस बंदे को लगता है मिन मर गई तो उसे रिवर के पास छोड़ देता है, पर वो जिंदा होती है। जब ये बात रोंग को पता चलती है तो बोलती है, मुझे भी मिन की बॉडी देखनी है। यहाँ मिन बहुत ज्यादा डर गई थी, इवन गिर भी जाती है। तभी उसे चैन मिल जाता है क्योंकि चैन को मिन के फोन के थ्रू लोकेशन पता चल गई थी। चैन बोलता है, तुम ठीक तो हो ना? मिन हाँ बोल देती है। चैन मिन को उठा लेता है पर उसे भी बाहर जाने का रास्ता मिल नहीं रहा होता।
मिन बोलती है मुझे नीचे उतारो, मैं चल सकती हूँ। ये सब रोंग और वो बंदा भी देख रहा होता है। रोंग बोलती है तुमने तो कहा था तुमने उसे निपटा दिया है, तो वो चैन की भाव में क्या कर रही है? तुमने पैसे पूरे लिए थे ना, तो जाकर अपना काम निपटाओ। वो बंदा जाता है और मिन के बदले चैन को मारता है। मिन बोलती है तुम ठीक तो हो ना? चैन मिन को किस करता है। मिन बोलती है ये तुम क्या कर रहे हो? चैन बोलता है तुम मेरी वाइफ हो। मिन को सब कुछ याद आ जाता है और चैन बेहोश हो जाता है, पर तब तक असिस्टेंट वहाँ आ चुका था। जैसे ही चैन को होश आता है मिन उसके सामने होती है और बोलती है मुझे सब कुछ याद आ गया है, पर फिर भी मैं तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहती हूँ, तुमने मेरी फैमिली के साथ ठीक नहीं किया है। चैन बोलता है मैंने कुछ नहीं किया है, तुम्हारे डैड, स्टेप मॉम और भाई को मैंने नहीं मारा। मिन बोलती है अच्छा तुम्हारी वजह से ही सब कुछ हुआ है। मिन काई के पास आती है। काई बोलता है मैं तो डर ही गया था, मुझे लगा मैं तुम्हें फिर से खो दूंगा। मिन बोलती है मुझे सब कुछ याद आ गया है, फिर भी मैं तुम्हें प्यार नहीं करती हूँ। काई का तो दिल ही टूट जाता है, पर फिर भी स्माइल करते हुए बोलता है कोई बात नहीं, मैं समझता हूँ। असिस्टेंट चैन को बताता है जिसने मिन का एक्सीडेंट किया था वो पकड़ा गया। चैन बोलता है पूछो उससे किसके कहने पर उसने किया था। असिस्टेंट उस बंदे को बहुत मारता है, तभी चैन भी वहां आ जाता है। वो बंदा बताता है मैंने मिन के डैड, स्टेप मोम और भाई को पैसों के लिए मारा था, मुझे पैसे मिले थे। चैन बोलता है किसने दिए थे? काई मिन को बता देता है तुम्हारे डैड को रोंग ने मारा था, चैन ने नहीं। तो उसे गुस्सा आ रहा था। काई अब स्विट्जरलैंड जा रहा होता है क्योंकि वहाँ उसे अच्छी जॉब मिली थी। चैन को लग रहा था मिन भी जा रही है तो प्रपोज करने जाता है, पर मिन उसे भाव नहीं देती। मिन एक कैफे में आती है, जैसे ही वो अपना ऑर्डर लेने जाती है रोंग उसके बैग में ड्रग रख देती है, इवन पुलिस को भी कॉल कर देती है। मिन के आते ही पुलिस बोलती है आपको हमारे साथ चलना होगा। मिन बोलती है मैंने कुछ नहीं किया। चैन मिन को लेने जाता है। मिन बोलती है मैंने कुछ नहीं किया है। चैन बोलता है मुझे पता है। मिन के पीछे रिपोर्टर पड़ गए थे और उस पर सवालों की बारिश कर देते हैं। चैन आकर अपनी वाइफ को बोलता है डरने की जरूरत नहीं है। रोंग तो बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है, तभी पुलिस आती है और उसे पुलिस स्टेशन ले आती है। रोंग बोलती है लगता है आपने मुझे गलती से पकड़ लिया है। ऑफिसर बोलते हैं मिन के बैग पर तुम्हारे फिंगरप्रिंट मिले हैं, इवन हमारे पास वहाँ की सीसीटीवी फुटेज भी है, कैसे तुमने मिन के बैग में वो सामान रखा था? तभी यहाँ चैन आ जाता है। रोंग तो रोने लग जाती है। मेरे लॉयर ने कहा था अगर मिन केस वापस ले लेगी तो मैं बच जाऊंगी, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। चैन बोलता है कभी तुमने मेरी जान बचाई थी इसीलिए तुम्हें लास्ट चांस दे रहा हूँ। रोंग स्माइल कर रही थी। चैन को याद आता है जिसने उसकी जान बचाई थी उसके हाथ पर कोई बर्थ मार्क था। असिस्टेंट बोलता है आपकी वाइफ ने सर्जरी करवाकर अपने बर्थ मार्क को हटवा लिया था, पर रोंग ने वैसा ही टैटू बनवा लिया था। चैन अपनी वाइफ के पास आता है, मुझे माफ कर दो, मुझे पता चल गया है वो तुम थी जिसने मेरी जान बचाई थी। यहाँ रोंग भी आ जाती है क्योंकि अब चैन उसकी हेल्प नहीं करने वाला था। वो मिन के पैरों में गिर जाती है, माफ कर दो, मैं चैन से प्यार करती थी, मैं तुम्हारी लाइफ से जेलस थी, मिन बोलती है तुम जेल में ही रहो। रोंग मिन को मारने वाली थी पर चैन बीच में आ जाता है। इसके बाद हमें कुछ महीनों के बाद का सीन दिखाया जाता है। मिन और चैन साथ में थे, यानी मिन ने चैन को माफ कर दिया था। मिन प्रेग्नेंट थी तभी उसे लेबर पेन होने लग जाते हैं, यानी मिन का बेबी आने वाला था। चैन मिन को हॉस्पिटल लेकर आता है। डिलीवरी के बाद डॉक्टर बोलती है मिन और बेबी दोनों ही ठीक है। चैन तो खुश हो जाता है, फाइनली मैं डैड बन गया। यहीं पर इस कहानी का दी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगी बाय बाय।